Hey everyone, welcome back to invest with RJ. अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon so that video की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। डियर व्यूअर्स, मार्केट चाहे अप हो या चाहे मार्केट डाउन हो, invest with RJ चैनल पे जितने भी रिकमेंडेड स्टॉक्स हैं, जो भी स्टॉक्स हमने डिस्कशन किए हैं अब तक, वो सब के सब ऊपर हैं। मार्केट को, आ, उनको मार्केट से कोई लेना देना नहीं है। आप एम टी एन एल को जरूर जाके चेकआउट कीजिए। मैंने कम्युनिटी टैब पे सबसे पहले यही पोस्ट किया था जब वो ट्वेंटी टू पे ट्रेड करा था। आप आज देख सकते हैं, जाके जरूर विजिट कीजिए एक बार। मोर देन थर्टी थ्री पे पहुंच चुका है वो, सो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट का रिटर्न हो चुका है सिर्फ फाइव ट्रेडिंग सेशन में। सो आप भी इस चैनल से जुड़िए और प्रॉफिट का पार्ट बनिए। उसके बाद आपने सबसे पहले, अ, मैं आप लोगों को चीज़ दिखा देता हूँ। कल सुजलॉन एनर्जी के बारे में बहुत सारे मेरे व्यूवर्स ऐसे हैं जिनके पास वो शेयर था। सो मैंने कल ही उस वीडियो को बना के डाल दिया था कि आप लोग एक भी शेयर लॉस में मत बेचिए। सो एक बार आप, अ, आज के वीडियो को स्टार्ट जरूर करेंगे, डेफिनेटली, अ, इसको एनालिसिस करेंगे बहुत ढंग से L and T finance share के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को चीज़ दिखाना चाहता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे सुजलॉन एनर्जी, मैंने कल ही बोला था एक भी शेयर को मत बेचना, इस वीडियो को जरूर देखना। आप देख सकते हैं अपर सर्किट उसने हिट कर दिया है फाइनली। सो बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। मेडिका मेन ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, सेवन हंड्रेड पे रिकमेंड किया था पहली बार इसे। आप देख सकते हैं, अ, वन थाउजेंड को भी इसने क्रॉस कर दिया था और आज भी वन थाउजेंड से बहुत ही ज़्यादा ऊपर ये बढ़ चुका था। मैंने पोस्ट भी कर दिया था। सो आप भी इस चैनल से जुड़िए और प्रॉफिट का पार्ट बनिए, ठीक है। आप देख सकते हैं M T N L share के बारे में, आप M T N L share के बारे में देख सकते हैं thirty two point six five का स्क्रीनशॉट था, मोर देन थर्टी थ्री पे भी जा चुका था। सो ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं, मैं आपको प्रूफ के तौर पे दिखा देता हूँ। एक सेकेंड आप स्क्रीन पे बने रहिए, क्योंकि जब तक आप लोग देखेंगे नहीं तब तक इस चैनल से आप कैसे जुड़ेंगे, आपको कैसे पता चलेगा कि इस चैनल पे सही में प्रॉफिट मिलता है। सबसे मेरी जो फर्स्ट वीडियो थी ओरियन ग्रीन पावर के ऊपर कि सा-, सिर्फ सात रुपये का शेयर कभी भी आपके पैसे को डबल कर सकता है। सो मोर देन डबल हो चुका है पैसे, हंड्रेड परसेंट का रिटर्न मिल चुका है। आपने फिल्मों में सुना होगा कि हंड्रेड परसेंट का रिटर्न पच्चीस दिन में पैसा डबल, और यहाँ सचमुच हो गया है, मोर देन डबल हो चुका है। सो आप जरूर इसको भी चेकआउट कीजिए, मैं इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं, अ, एम टी एन एल के बारे में ट्वेंटी टू पे मैंने पहले ही, अ, बता दिया था आप लोगों को। सो जरूर इस चैनल से जुड़िए और प्रॉफिट का पार्ट बनिए, ठीक है दोस्तों। और बिना किसी देरी के आज के, आज के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। आज बिल्कुल डिटेल में बात करेंगे L and T finance share के बारे में। अ, कई लोगों का लगातार मेरे पास, अ, मैसेजेस आ रहे हैं कि L and T फाइनेंस का अगला बजाज फाइनेंस बनेगा। सो मैं बिल्कुल डेफिनेटली एनालिसिस करके दिखाऊंगा, आपको बताऊंगा कि शेयर में कितना दम है, कितना पोटेंशियल है। एल एंड टी एक दिग्गज ग्रुप कंपनी की, अ, दिग्गज ग्रुप है एल एंड टी, एक बहुत, अ, रिस्पेक्टेड रेप्यूटेड कंपनी है, उससे बिलोंग करती है कंपनी, एन बी एफ सी sector में ये काम करती है कंपनी। सो इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कंपनी, अ, की हालत क्यों ख़राब है, कंपनी क्यों नहीं बढ़ पा रही है। जहाँ पे एल एंड टी के और भी स्टॉक, चाहे एल एंड टी, अ, टर्बो जो उसका मेन कंपनी है, एल टी टी एस को ले लीजिए, एल एंड टी इन्फोटेक को लीजिए, वो बहुत सारे स्टॉक्स, अ, भाग, अ, उनके जितने भी और, अ, शेयर हैं वो भागते चले जा रहे हैं, लेकिन एल एंड टी फाइनेंस हमेशा पीछे की ओर, अ, जा रहा है। सो इन, इसने बिल्कुल कुछ भी रिटर्न नहीं दिया। मैं बोल सकता हूँ कि वेल्थ को भी डिस्ट्रॉय किया है। तो क्या ये रैली के लिए अब तैयार हो चुका है, क्या यहाँ से बढ़ेगा, मैं बिल्कुल आप लोगों को डिटेल में दिखा देता हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के आ जाते हैं स्क्रीन पे। आप देख सकते हैं, आ, आज भी ये मोर देन सिक्स परसेंट लो है। फाइव डे का अगर आप चेक कर सकते हैं ओनली थ्री परसेंट का रिटर्न। थ्री मंथ में देखिए अभी भी डाउन है ये। सिक्स मंथ जहाँ बुल मार्केट था वहाँ भी एटीन परसेंट डाउन है। ईयर टू देख, देख सकते हैं फोर्टीन परसेंट, फॉल है इस शेयर में। वन ईयर का ग्राफ चेक कीजिए आप, वन ईयर में भी कुछ रिटर्न नहीं है, सेवन परसेंट डाउन है। फाइव ईयर का ग्राफ देख सकते हैं, फाइव ईयर में भी कुछ नहीं है। यानी एक चीज़ तो पता लग गया कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए शेयर मेरे को बिल्कुल इंप्रेसिव नहीं लगा, क्योंकि हमेशा मैं बोलता हूँ हर वीडियो में कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट उसी शेयर को आप लोग फर्स्ट प्रायोरिटी दीजिए जिसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अप जाता हो, ना कि इस तरीके से वॉलेटाइल हो और मतलब बिल्कुल डाउनवर्ड में हो, ठीक है। मार्केट कैपिटल देख सकते हैं आप नाइनटीन थाउजेंड करोड़ है, मिड कैप क्वालिटी का स्टॉक है। सो इसके बारे में आप थोड़ा सा डिटेल ले लेते हैं, ठीक है। कहाँ दिक्कत आ रही है इस कंपनी में, मैं बिल्कुल आपको बताऊंगा, आप स्क्रीन पे बने रहिए बिल्कुल। आप देख सकते हैं, थोड़ा इसके बारे में ओवरव्यू दे देते हैं। L and T finance holding limited is N B F C and offers diverse range of financial products, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया। Home loans, micro loans, consumer loans, loans against property, L A P जिसको आप लोग बोलते हैं, real estate finance, infra finance, infra debt fund and other services, ये इनका काम है। आरबीआई से रजिस्टर्ड है, ठीक है। सो अच्छी बात है। आ, इसके बारे में थोड़ा और देख लेते हैं। मार्केट कैपिटल नाइनटीन थाउजेंड करोड़ पहले ही बता दिया। करंट प्राइस देख सकते हैं सेवेंटी सेवन पे ट्रेड कर रहा है, फिफ्टी टू वीक है वन थर्टीन है and fifty two week low seven rupees है। बुक वैल्यू के आसपास बिल्कुल ट्रेड कर रहा है, exact book value seventy seven rupees है। आप देख सकते हैं बुक वैल्यू के पास ही बिल्कुल ट्रेड कर रहा है share. Return on capital employed positive है, लेकिन आ, कुछ खास नहीं है। रिटर्न इक्विटी भी पॉजिटिव है five point eight zero, face value ten है। सो चलिए मेन दिक्कत यहाँ पे पता लग जाएगी। इसके पीयर्स आप चेक कर लीजिए, Bajaj finance, Bajaj Finserv, S B I cards, Muthoot finance, Bajaj holdings, H D F C M C, Chola finance and L N T holdings. उसके बाद सबसे नीचे आती है कंपनी। मार्केट कैपिटल के हिसाब से कंपनी को रैंक मिलती है दोस्तों। अब एक बार जान लेते हैं कि दिक्कत कहाँ रही है, वो रिजल्ट में पता लग जाए, क्योंकि लॉन्ग टर्म में हमेशा अगर फंडामेंटल्स को देखा जाता है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो किसी भी स्टॉक से आप पैसा बना सकते हैं, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म का व्यू है आपका तो आपको उसी स्टॉक्स को सेलेक्ट करना है जिसका फंडामेंटल्स बहुत अच्छा हो, क्योंकि लॉन्ग टर्म में फंडामेंटल्स कंपनी के शेयर प्राइस पे डेफिनेटली इंपैक्ट करता है, ठीक है। आप देख सकते हैं सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी का sale thirty four hundred crore, then thirty five hundred, फिर थर्टी फोर, फिर thirty one crore, thirty one crore, then three thousand crore, ठीक है। सो सेल में बिल्कुल मैं देख सकता हूँ गिरावट है। एक्सपेंस देख सकते हैं थर्टीन फोर्टी फाइव करोड़ का है। सीधा आ जाते हैं एक बार नेट प्रॉफिट पे। नेट प्रॉफिट देख सकते हैं two twenty four crore, last quarter on quarter improvement है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस देखिए टू नाइन्टी वन करोड़ था। So year on year basis performance में बोल सकता हूँ म्यूट परफॉर्मेंस है, गिरावट है। एक बार पीएनएल स्टेटमेंट लॉन्ग टर्म में कंपनी क्या कर रही है वो चेक कर लेते हैं। सेल्स देख सकते हैं फोर्टीन हंड्रेड करोड़, then twenty one hundred, फिर थ्री थाउजेंड करोड़, then four thousand. अच्छी बात है, सेल्स बढ़ता न, आ, बढ़ता हुआ दिख रहा है। Then five thousand crore, फिर सिक्स फोर्टी, फिर देख सकते हैं सेवन फोर हंड्रेड करोड़, फिर eighty five hundred crore, then ten thousand, thirteen thousand, fourteen, नौ थर्टीन, नौ थर्टीन। सो सेल्स में तो बढ़ोतरी है, फिर कहाँ दिक्कत है ये कंपनी को चेक कर दें। एक्सपेंस देख लीजिए आप फिफ्टी फाइव हंड्रेड करोड़, ठीक है। सीधा चलते हैं नेट प्रॉफिट पे, तो नेट प्रॉफिट है nine fifty nine crore, last quarter में नाइन सेवेंटी वन करोड़, और आप देख सकते हैं लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में ट्वेंटी टू हंड्रेड करोड़। यहाँ पे एक्सेप्शनल रहा होगा जरूर कुछ ना कुछ, सो मैं चेक कर लूँगा। सो कंपनी इन्फॉर्म इंप्रेसिव कुछ खास नहीं लगा मुझे तो रिजल्ट, ना लॉन्ग टर्म में ना क्वार्टरली रिजल्ट इसका परफॉर्मेंस अच्छा है। ईपीएस में देख सकते हैं वहाँ भी डाउनफॉल है three point eight nine, last quarter में थ्री पॉइंट नाइन थ्री और उससे पहले नाइन ईपीएस है, अर्निंग पर शेयर, ठीक है। दोस्तों एक बार बैलेंस शीट भी जरूर मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। रिजर्व कंपनी के पास बहुत ज़्यादा है, सिक्सटीन थाउजेंड करोड़ की रिजर्व है। फिर बोरोइंग, चलिए एनबीएफसी कंपनी है तो इनके पास बोरोइंग होता है, ये कभी नहीं देखना होता एनबीएफसी और बैंकिंग में। टोटल एसेट देख सकते हैं, एसेट भी इनके पास अच्छा खासा एसेट है, टेन थाउजेंड करोड़ का एसेट है।
वन लाख करोड़ का एसेट है, सॉरी दोस्तों टेन थाउजेंड नहीं। अब मैं बात कर लेता हूँ एक बार प्रमो शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, ठीक है। प्रमोटर के पास 63% है, डिसेंट होल्डिंग बोल सकता हूँ। एफ I S के पास भी 8% की होल्डिंग है, डी I S के पास भी 6% की होल्डिंग है और पब्लिक के पास 21%। सो शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत डिसेंट है, रिजल्ट भी कुछ खास खराब नहीं है, बट अभी इंप्रूव करना जरूरी है। सो जिस दिन रिजल्ट अच्छा लाएंगे, क्योंकि लॉन्ग टर्म में मैं हमेशा बोलता हूँ अगर आपका रिजल्ट बेटर होगा तो डेफिनेटली कंपनी अप जाने वाला है। आप लोग समझ गए होंगे शेयर प्राइस में क्यों गिरावट है। और बात रही बजाज फाइनेंस बन सकता है नहीं बन सकता, दोस्तों ऐसा तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा, इसके अंदर ऐसा कुछ भी पोटेंशियल नहीं है, लेकिन हाँ दिग्गज ग्रुप से बिलोंग करती है और मैं भी यहाँ से सपोर्ट लेके अब प्राइस आगे बढ़े ऐसा मैं आ, मुझे दिख, दिख रहा है। सो आप जिस किसी के पास भी ये शेयर है यही बोलूँगा आप लोग होल्ड करके चलिए, लॉस में मत निकालिए शेयर को, आपको पहले ही निकल जाना चाहिए था, क्योंकि हमेशा स्टॉप लॉस को रिस्पेक्ट दीजिए। अगर कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट खराब आता है तो आप लोगों को एक इंडिकेशन मिल जाता है कि आपको एग्जिट करने का टाइम आ चुका है। और जो भी फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं सो मैं बिल्कुल आप लोगों को बोलूँगा आप कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं इस रेट पर, यहाँ से आपको अच्छा रिटर्न मिल सकता है। दोस्तों इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको भी प्रॉफिट कमाना है तो इस चैनल से जरूर जुड़िए। थैंक यू सो मच दोस्तों, फिर मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।